इसका नाम अभी तक पक्का नहीं हुआ, कमेंट में कोई बढ़िया सा नाम आप बताइए जो कि पाजी रख सके। ओहो, इसका मज़ा अलग आएगा जो खौलती हुई दाल होती है ना। दोस्तों मटके में पानी ले जाते हुए आपने देखा होगा, इन मटकों में भरी हुई है बहुत ही टेस्टी सब्जियां।
एग है पर 100% वेज एग है, एग करी है
सही है, बढ़िया। गार्लिक के पीसेस और ऊपर बटर बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा था।
ये देखो कितना शानदार लग रहा है देखने में। मटन, क्या बात है जी,
ठीक है, ये आ गई अपनी Doiwala Di Chaap. तो भाई अपनी अंडा करी तो बिल्कुल रेडी है।
जिसको खिचड़ी खाने का मन हो वो आकर खा के देखे ज़रूर, मटकी में मिलेगी।
इसको भी। Hello foodies, welcome to our channel Foodie Saand. दोस्तों हम आ चुके हैं सरबजीत पाजी के पास, Mr Singh Food Hunter. भाई मतलब फूड ब्लॉगिंग की दुनिया में ना धमाका मचा रखा है पाजी ने।
क्या बात है। <laughs> ये तो हमें भी नहीं पता भाई।
<laughs>
<laughs>
नहीं पाजी, इतने बड़े बड़े फैंस आपको हर जगह मिल रहे हैं।
क्या बात है जी, क्या बात है।
अभी अंदर गए कस्टमर्स इतने बड़े फैंस हैं इनके।
ये आप लोगों का ही प्यार है जी, आप जो आप इतना प्यार देते हो हमारी वीडियो को, तो हम आगे बढ़ने की सोचते सोचते हैं।
बिल्कुल, तो ज़रूर एक बार इनके चैनल को चेकआउट करिए। फेसबुक पर भाई रेगुलर वीडियोस आती है इनकी और कमाल का स्ट्रीट फूड ये कवर करते हैं। पाजी आज आप हमें कहाँ लाए हैं?
भाई आज आए हैं हम बॉबी ईट एंड बाइट पे, और ये शॉप जो है ना, पूरी दिल्ली में ऐसा फूड नहीं मिलता, मैं गारंटी से कहूँगा।
हाँ जी,
यहाँ मिलता है जी, आपने देखा होगा चंपारण मीट मिलता है, चंपारण चिकन मिलता है, बट यहाँ पे वेजिटेरियन के लिए चंपारण वाली मतलब रेसिपी मिलती है।
हाँ हाँ, अच्छा,
मटकी के अंदर फूड सर्व किया जाता है, और जो उसका टेस्ट है ना बड़ा लाजवाब है। और उसके अंदर आइटम्स मैं बताऊंगा ना, 20 से 22 तरह की आइटम्स हैं।
हाँ जी, अच्छा।
हाँ
तो चलिए भाई अंदर चलते हैं। बाकी रेस्टोरेंट प्योर वेजिटेरियन है, अंदर पूरा एयर कंडीशन है, आराम से फैमिली को ला सकते हो और यहाँ पे आराम से खा सकते हैं। वीडियो लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए अंदर चलते
सत श्री अकाल जी, मेरा नाम जितेंद्र सिंह है। इस टाइम जहाँ आप खड़े हैं ये एक छोटी सी आउटलेट है जिसका नाम है बॉबीज़ ईट्स एंड बाइट्स। ये मेरे निकनेम पे, बॉबीज़ मेरा निकनेम है, निकनेम पे बनाई गई है। और ये एक प्योर वेजिटेरियन आउटलेट है। इस काम में मेरे को ऑलमोस्ट 6-7 साल हो गए हैं। उससे पहले मैं फार्मास्यूटिकल्स में था। बीइंग वेजिटेरियन मेरा टूरिंग जॉब होता था उस टाइम पे। बीइंग वेजिटेरियन मेरे को बड़ी दिक्कत आती थी। जाकर जहाँ जाता था वहाँ सिर्फ पनीर की सब्ज़ी या दाल मखनी, बस इसके अलावा कोई तीसरी चीज़ मिलती नहीं थी। तो उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जब मैंने जॉब छोड़कर इस काम में आया हूँ तो मेरा अब एक कोशिश है कि मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा वेजिटेरियन में ऑप्शंस दूँ। नेचर की तरफ जाते हुए मैंने एक एफर्ट शुरू किया है मटकी वाली चीज़ें आपके तक लाने का। मिट्टी के बर्तन में, मिट्टी की मटकी में आप कुछ कुछ चीज़ें देने की कोशिश की है। इतना सब कुछ नमकीन खाएंगे तो साथ में एक मीठी चीज़ भी देने की कोशिश कर रहे हैं आपको। मटकी में ही हमारी स्पेशल खीर है, वो भी आप खा के टेस्ट करके और हमारे को बताइएगा ज़रूर। और मेरी आगे रिक्वेस्ट है, आप जैसा भी है फीडबैक आप प्रॉपर दीजिएगा, जो भी एक्चुअल फीडबैक है वो दीजिएगा। और उसके बाद कस्टमर से भी कहूँगा कि आप आकर हमारा खाना ट्राई कीजिए। 100% वेजिटेरियन है, क्योंकि मैं खुद वेजिटेरियन हूँ, तो इसलिए मैं किसी तरह का नॉन वेज वाला या किसी भी उस टेस्ट को लाइक नहीं करता। मुझे उम्मीद है आपको हमारे यहाँ प्योर वेजिटेरियन चीज़ें पसंद आएंगी।
और भाई ये स्टार्टिंग में आ गया, बट ये घी से स्टार्ट करते हैं भाजी, घी देसी घी रहता है। अच्छा, ये ऊपर से प्याज और ये अदरक का लच्छा।
अरे बाबा बोलो मत, वेज में तो खा खा के हम पक चुके हैं, मतलब नॉर्मल वही दाल वही रोटी हो, तो नॉन वेज को देखकर उनको लालच आता है कि यार काश हमारी भी चीज़ें जो है हमें भी कुछ नॉन वेज जैसी चीज़ें मिल सकें जो कि हम पूर्ण धर्म का पालन करते हुए खा सकें।
हाँ हाँ जी, अच्छा, हाँ जी, अच्छा, सही है।
तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए ये कुछ भी नहीं है इसमें, मतलब मैं आपको इंग्रेडिएंट इसका बता नहीं सकता, लेकिन अदरवाइज़ ये बिल्कुल प्योरेस्ट ऑफ प्योर पनीर वो है वेजिटेरियन।
हाँ हाँ जी, हाँ जी, अच्छा, ठीक है। मुझे एक और पॉजिटिव बात ये लगती है कि जो लोग नॉनवेज छोड़ना चाहते हैं वो इन चीज़ों को ट्राई कर सकते हैं।
मैं भी उनमें से एक हूँ।
अच्छा,
मैंने मतलब तकरीबन आज से 20 साल पहले मेरे को भी नॉन वेज खाने की बहुत आदत थी, बट किसी की इंस्पिरेशन से मैंने उसको छोड़ा और नॉन वेज छोड़ा।
हाँ जी, हाँ
तो अब वो स्टेज आ चुकी है कि अंदर से इतना ज़्यादा फील हो गया कि मेरे को वेजिटेरियन ही बन के रहना है।
बिल्कुल,
अंडे के अंदर येलो कलर का यॉक होता है, इसमें भी यॉक हमने आर्टिफिशियल बनाया है।
हाँ यॉक होता है। अच्छा, तो भाई अपनी अंडा करी तो बिल्कुल रेडी है। ये बनते हैं अंडे पनीर के बनाते हैं आप ये?
ये आप खा के बताना किस चीज़ का बना, ठीक है।
अच्छा चलो ठीक है, मैं खा के बताता हूँ। ठीक है, तो दोबारा देसी घी आ चुका है यहाँ पे, सारी सब्जियाँ देसी घी में रहती हैं।
ये मटकी वाले जितने प्रोडक्ट्स हैं वो तो ज़्यादातर देसी घी में है,
हाँ देसी घी में रहती है, बढ़िया। ऊपर से प्याज और ये मसाले वगैरह सारे खड़े मसाले लग रहे हैं बाजी दूर से देखने में तो।
सब अलग अलग मसाले हैं इनमें, हमारे कुछ खुद के बनाए हुए मसाले भी हैं।
हाँ जी, अच्छा,
ये थोड़ा सा मटकी के बीच में पकेगी।
बढ़िया। तो ये आपने कहा था कि आपके गांव से स्टार्ट हुआ, बढ़िया भाई।
हाँ जी, इसका मैंने एक्चुअली एक देहरादून के पास एक छोटा सा गांव है डोईवाला, तो मैं भी वहीं को बिलोंग करता हूँ।
हाँ जी, अच्छा अच्छा,
मेरी वहाँ पर काफ़ी फार्म हाउस वगैरह वहाँ पर था, तो अब तो खैर काफ़ी पिछले 20 साल से दिल्ली में ही है।
हाँ जी, हाँ,
तो वो वहाँ पर किसी के पास मैंने ये चाप खाई थी जिसका टेस्ट मेरे दिमाग में बस गया था, तो <laughs> उसी को रेप्लिकेट करने की कोशिश की है।
अच्छा,
ये जो अब इस टाइम मटकी इसके ऊपर रखी गई है, इसके दो पर्पज़ हैं।
हाँ जी सर, अच्छा,
एक तो इसको डिसइंफेक्ट करना, नंबर 2 अब इसके बीच में जब देसी घी डालेंगे तो देसी घी डालने के बाद इसकी जो अरोमा है वो डिफरेंट हो जाएगा बिल्कुल।
हाँ जी, अच्छा पाजी इसमें आपने काफ़ी रिसर्च करी होगी सारा चीज़ें, है ना। ये ऊपर से देसी घी, ठीक है। ये आ गई अपनी Doiwala Di Chaap.
पहले गर्म थी, ऊपर से और गरम गरम इस कुल्हड़ में।
ये है कि हम लोग एक रेस्टोरेंट सेटिंग में है, अगर हम उसी तरह से पकाने लग गए तो एक मटकी हमारे को 4 घंटे में बनेगी, तो कैसे काम चलेगा?
हाँ, तो टाइम भी बहुत <laughs> सही बात है सर, बिल्कुल।
कस्टमर तो यहाँ 10 मिनट भी नहीं वेट करता है।
अच्छा, ये ऊपर से ढक्कन, ये आप इसको दम कर देते हैं पूरा, ठीक है।
अब दम करेंगे इसको,
ये आटा प्योर वेज रेस्टोरेंट में खासकर ये चीज़ें मिलना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। ठीक है, दोबारा आ गया ऊपर से देसी घी।
ठीक है,
ठीक है, मैं तो कहूँगा कि एक बार ये अब लोग देख रहे हैं तो एक बार शायद कमेंट आने दीजिए, क्या तो और बढ़िया नाम सजेस्ट कर दें।
इसको हम वो करते हैं,
थोड़ा
हाँ
तब तक के लिए इसको हम वेजिटेरियन the meat कहते हैं।
ठीक है, तो दोस्तों आप आइए बॉबी जी के पास <clears throat> और ये ऑर्डर करिएगा। मैं पहले आपको टेस्ट बताऊंगा, उसके बाद और फिर आप नाम सजेस्ट करिए, हो सकता है कि आपका दिया हुआ नाम ये नाम बन जाए मेन्यू में। और ये आ गई ग्रेवी।
ग्रेवी में बीच में इसको डाला हुआ है।
अच्छा, इसमें क्या क्या आपने सोया के पीस होंगे ना इसमें तो?
ये भी क्योंकि पहले उसको मैरिनेट करना पड़ता है, तो इसलिए अब वो मतलब पूरा बनता हुआ नहीं दिखा सकते इसको, पूरी मैरिनेट पूरा करो।
हाँ जी हाँ जी,
तो अब इस स्टेज पे सिर्फ इसको हल्का सा तड़का लगाकर और मटकी में डालेंगे ना।
ठीक है। इन सब का प्रोसेस तो काफ़ी लंबा रहता होगा ना, पहले आप मैरिनेट करते होंगे उसे।
हाँ बिल्कुल।
ऊपर से आ गई क्रीम, ये ऊपर से आ गया धनिया, ये अदरक का लच्छा, ये ऊपर से क्या बोलते केसर डाले हैं, ये चुकंदर।
नहीं, वो चुकंदर
अच्छा ठीक है। तो भाई मटकी के अंदर तो देसी घी डाल दिया था और उसके बाद आ गई है इनकी स्पेशल वाली, अभी नाम नहीं रखा इसका बट अभी पाजी का Vegetarian Da Mutton, यही ना पाजी? ठीक है। सब्जी ना बिल्कुल खौलने लगती है, इतनी गर्म हो जाती है।
तभी पकती है ना जल्दी। अब जब उसमें ये पूरा पका हुआ नहीं है इस टाइम जो है, जब मटकी के अंदर जब दम करने के बाद जो अंदर उसमें वो आएगी तभी उसमें टेस्ट भी डेवलप होगा और तभी उसमें उसका अरोमा भी बनेगा।
हाँ जी भाजी। अच्छा हाँ जी बिल्कुल। ये गर्म इतनी हो चुकी है, देखिए आपको स्टीम दिख रही होगी, ऑल्दो ये पूरी पैक हो जाती है अंदर से ना, लेकिन हल्की बहुत स्टीम फिर भी कहीं ना कहीं से निकलनी तो होती है। ये ऊपर से आ गया भाई बटर, अमूल का। दाल आपकी बटर में रहती है,
प्याज तो हर चीज़ में इस्तेमाल करते हैं।
प्याज हर चीज़ में, ठीक है। कोई प्याज लहसुन ना प्रयोग खाता हो तो जी।
वो फिर उसके लिए अलग बनाया जाता है चीज़।
और ये आ गई ऊपर से दाल, Dal Nawabi.
Dal Nawabi, ये दाल मखनी नहीं है बेसिकली, इसका थोड़ा सा फार्मूला हमारा डिफरेंट है।
हाँ अच्छा,
तो अभी जो आपको क्योंकि पूरी हम पकाते हुए नहीं दिखा सकते, उतना टाइम लग जाएगा, तो ये दाल 70% डन है, ठीक है, 60% डन है, बाकी 40% मटकी में ये पकेगी।
हाँ जी सर, अच्छा ओके ओके, अच्छा बढ़िया है। तो ऊपर से क्रीम, धनिया, अदरक का लच्छा, हाँ जी
ये सब कुछ डाल के तड़का डाल के उसके बाद मटकी में इसको दम किया जाएगा।
बढ़िया।
ये ऊपर से पनीर। अभी बॉबीज़ की ये कितना टाइम हो सर, आपने 5-6 साल बताया है इसको।
मेरा इससे पहले डिस्ट्रिक्ट सेंटर में ये आउटलेट था।
ओहो, इसका मज़ा अलग आएगा जो खौलती हुई दाल होती है ना। और अभी जैसा कि सरदार जी ने बताया 60% रेडी है, 40% इस मटकी के अंदर होगी। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जो ब्रेड्स लगवाई हैं, रोटियाँ लगवाई हैं, नान लगवाए हैं, ताकि आपको सारी वैरायटी थोड़ी दिख जाए। सर हम क्या क्या लगा रहे हैं यहाँ पे आप? तभी तो लच्छा परांठा है, Butter naan. यहाँ पे सारे तरीके के नान आपके पास मिल जाएंगे ना, आलू पनीर प्याज सबके? ठीक ठीक है। तो मतलब आटे के भी आइटम है, मैदे के भी आइटम है, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं।
और हमारे यहाँ आटा प्योर आटा यूज़ करते हैं हम, गेहूं का आटा यूज़ करते हैं, मिक्स आटा नहीं होता हमारा।
अच्छा
जैसे नॉर्मली कई लोग मिक्स आटा यूज़ करते हैं, हम मिक्स नहीं करते हैं।
अच्छा ठीक। आपने नान के ऊपर गार्लिक लगाए हैं, ओके।
आटे के अंदर स्टफिंग है
आटे के अंदर स्टफिंग है, स्टफिंग किस चीज़ की रहेगी?
ये गार्लिक
गार्लिक की रहती है। अच्छा अच्छा। तो दोस्तों हमारे पास 3 मटकी हैं और कुछ पता नहीं अभी किसके अंदर क्या है,
तो भाई ये इस तीनों मटकियों के अंदर ना खजाना है।
खजाना है।
अब किसकी किस्मत में क्या निकलता है वो आपको देख के खोल के पता लगेगा, हमें भी नहीं पता इसके अंदर क्या है।
<laughs> सही बात। हाँ, गर्मा गर्म मटकी।
ओ भाई साहब,
ओ भाई अमेजिंग लग रहा है यार। ये लग रही है क्या थी पाजी?
दही वाला
डोई, हाँ Doiwala Di Chaap, हाँ सही है।
Doiwala Di Chaap आ गई भाई। ये देखो जी मटन, वेज मटन है ना ये, क्या बात है जी।
हाँ
जो नॉन वेज का मज़ा लेना चाहते हैं ना वेज के अंदर, तो वो ये चीज़ ट्राई कर सकते हैं। और इसकी रंगत देखो जी कितनी शानदार लग रही है।
फिर आगे अपनी Dal Nawabi एक बार ये देखिए भाई, गर्मा गर्म दाल, ये देखो एक बारी। जैसा कि सरदार जी ने बताया था कि 60% ये रेडी करके रखते हैं, लेकिन 40% जो मज़ा है ना, जो बनने का तरीका है इसका, वो इस मटकी के अंदर है।
ये पाजी ने आपके लिए स्पेशल बनवाई है।
ठीक है, ये अंडा करी है।
ये देखो जी, ये एग है, एग है पर 100% वेज एग है, एग करी है ये।
सही है, बढ़िया। तो ये देखिए एक बारी, ऊपर से लग रहा है पूरा यॉक वगैरह बनाया हुआ है, बहुत बढ़िया तरीके से इसको तैयार करा गया। तो शुरुआत करते हैं, क्या लेंगे पाजी आप बताइए?
आप जो लोगे लो, मैं
मुझे गार्लिक नान बड़ा मस्त लग रहा था, तो मैं थोड़ा सा गार्लिक नान लेता हूँ।
तो कुछ भी ले लूँगा। हाँ, मैं भी गार्लिक नान ले लूँगा आधा आपसे।
हाँ जी आइए, गार्लिक नान टेस्ट करते हैं पहले, क्योंकि गार्लिक के पीसेस और ऊपर बटर बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा था।
ये देखो दो, ये देखो, ये देखो कितना शानदार लग रहा है देखने में। ये लच्छा परांठे की लेयर्स देख लो कितनी है।
हाँ
ये देखो
तो खाना गर्म है, सॉफ्ट है।
बिल्कुल गर्म।
तो गार्लिक नान से मैं शुरुआत करना चाहता हूँ।
ये देखो जी,
आइए, ऊपर का काफ़ी क्रिस्पी लग रहा है गार्लिक नान ना,
ओए होए होए होए।
मज़ेदार। तो इधर दाल, चलिए फिर दाल।
दाल से लेंगे पहले, सबसे पहले जो आपको सबसे अच्छी लग रही थी देखने में।
हाँ मुझे बहुत अमेजिंग लग रही थी दाल।
ये देखो
दोस्तों आपको 4-5 सेकंड लगेंगे ये सारे फ्लेवर समझने के लिए। मिट्टी का इतना बढ़िया फ्लेवर आ रहा है, देसी घी आ रहा है, परफेक्ट दाल बाजी।
आपने बड़ी सारी दालें खाई होंगी, इसका लेवल अलग ही होगा।
अलग लेवल है और मज़ेदार। मतलब यार ऐसा लग रहा है कि मैंने ऐसी दाल ट्राई नहीं करी है कभी, कमाल लग रही है।
थोड़ा लेते हैं लच्छा परांठा हम,
मैं तो एक बार और बाइट लूँ दाल की, मुझे बहुत बढ़िया लगी है। ये देखिए एक बारी टेक्सचर देखेंगे ना आप, और वो स्मोकी फ्लेवर आ रहा है इतना ज़्यादा, जो ये भट्टी में गर्म हुई ना मटकी के अंदर, उसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आ रहा है। अमेजिंग,
है फ्लेवर।
दिल खुश हो गया।
दिल खुश हो गया ना? मैंने आपको बताया था कि दिल खुश हो जाएगा आपका। तो अब बारी आ गई एग खाते हैं यार। एग
एक ट्राई करते हैं।
ये यूनिक चीज़ है यार, तो मैंने भी ट्राई नहीं किया है, ये भी मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है।
अच्छा हाँ सही बात है। अरे तो बड़ा सॉफ्ट है यार,
ये देखो, ओए होए होए होए, एक बड़ी सी
बिल्कुल ऐसा लग रहा है मलाई है ये तो, सॉफ्ट लग रहा है काफ़ी।
बाइट बनी है एक,
हाँ। जो शेप है ना, मुझे लग रहा है उसका मतलब कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि बिल्कुल मलाईदार है, सॉफ्ट है बहुत ज़्यादा,
मुंह पे रखते ही एकदम मेल्ट हो गया है ना,
बिल्कुल कमाल।
मतलब हमें चबाने की जरूरत नहीं पड़ी, च्यू करने की जरूरत नहीं पड़ी, तो मुंह में मेल्ट हो गया एकदम।
सही बात है, हाँ अमेजिंग यार। और मुझे लग रहा है बना है पनीर का, पर बहुत ही सॉफ्ट पनीर, कमाल यार, मतलब <laughs> तारीफ करने के।
कुछ अलग ही एक्सपीरियंस हो रहा होगा।
हाँ।
आपने पूरे इंडिया में काफ़ी जगह खाया होगा फूड। आ गया मज़ा।
अमेजिंग।
आ गई जी डोई वाले चाप।
ये देखते हो ज़रा Doiwala Di Chaap, बिल्कुल गरम गरम है यार ये तो। ओहो, अंदर हीट ना ट्रैप कर रखी है चाप ने।
ओए होए,
दही, दही की खटास।
टैंगी फ्लेवर जो आ रहा है ना चाप के अंदर।
पाजी दही डाल दो ना इसके अंदर से, वो दही की जो, अच्छा दही और मसालों के साथ मैरिनेट करा जाता है।
दही और मसाला के साथ इसको मैरिनेट किया जाता है।
सबसे पहला फ्लेवर जो आपको आएगा टैंगी और वो दही की जो खटास है ना उसका आएगा।
हाँ,
अमेजिंग। अब कमाल लग रही है यार, मतलब हर चीज़ की ना मुझे दो दो बाइट लेनी पड़ रही है।
आप तो यार वेजिटेरियन हो तो फर्स्ट एक्सपीरियंस होगा मटन ट्राई करने का ना।
बिल्कुल। <laughs> सही बात है भाजी। और आप बताइएगा कि क्या एक्चुअली नॉनवेज जैसा टेस्ट है इसका?
इसके अंदर जो चाप यूज़ करी हुई है ना, जो मलेशियन चाप होती है ना, वो यूज़ किया हुआ है।
हाँ हाँ।
ठीक है ना भाजी, मलेशियन चाप जो होती है प्योर चाप, तो मार्केट वाली जो गोल चाप आती है ना वो यूज़ नहीं करी, जिसके अंदर स्ट्रिप आती है ना जो मलेशियन चाप, वो यूज़ किया हुआ।
अच्छा, हाँ जी।
उसके अंदर जो फ्लेवर है ना, कि ग्रेवी जो है ना बिल्कुल एकदम ब्लैक ग्रेवी है। मटन की ग्रेवी हमेशा काली होती है क्योंकि इसके मसाले ना बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो प्रॉपर फ्लेवर जो आ रहा है ना मटन वाला ही आ रहा है।
अच्छा। अच्छा, मैं नहीं बता पाऊंगा।
वो चीज़ तो आप नहीं बता पाओगे, बट मैं बता दूंगा ना आपको कि बड़ा ही अल्टीमेट टेस्ट आ रहा है।
दोस्तों मैंने नॉनवेज तो ट्राई नहीं करा, लेकिन वेज मान के चलो तो वेज चाप की चीज़ है तो बढ़िया लग रही है मुझे तो। सो दोस्तों काफ़ी आइटम हमने ट्राई करी यहाँ पे, इसके अलावा 15 से 20 आइटम और है मटकी के अंदर, तो आप चाहें तो वो भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन जो हमने ट्राई करा उसमें तो ये हम मोस्ट रिकमेंड करेंगे आपको। दिल्ली के अंदर ना नॉर्थ इंडियन डिशेस के लिए फेवरेट जगह बन रही है अभी ये।
बिल्कुल। और आप वेजिटेरियन खाना चाहते हो ना, तो इससे बेस्ट जगह आपको वेस्ट दिल्ली में कहीं नहीं मिलेगी। ये मेरी गारंटी है और मेरे भाई की भी गारंटी है, क्योंकि दो फूडियों ने रिकमेंड कर दिया तो बात खत्म हो जाती है यहाँ पे।
बिल्कुल सही बात है। <laughs> दोस्तों वीडियो को एंड करते हैं मीठे के साथ। अब साथ में इनकी हांडी खीर जो कि बहुत ही कमाल लग रही है, आप देख सकते हैं।
अरे
आइए पहले मैं आपकी डालता हूँ, आप खाइए पहले ड्राई फ्रूट्स के साथ।
सबसे छोटी वाली जो है वो 4 किलो की उसके बड़ी वाली ऑलमोस्ट
दिखने में अमेजिंग लग रही है काफ़ी। अच्छा
भाई सारे ड्राई फ्रूट मेरे में डाल दोगे क्या?
<laughs> कोई बात नहीं बाजी, बड़े भाई हैं आप।
हाय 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 हाय।
ये लीजिए आप ड्राई फ्रूट का मज़ा लीजिए, मैं खीर का मज़ा लेता हूँ।
14-15 किलो।
आइए दोस्तों, और सच में
सबसे बढ़िया बात ये लगी कि यार ये कुल्हड़ के अंदर, मतलब सर्व भी कुल्हड़ के अंदर कर रहे हैं।
हाँ सर्व भी उसी के अंदर।
उसमें लेकिन जोमेटो पे आपको स्मॉल और मीडियम साइज होगा। कोई नहीं, आप उसको एक बार
कमाल यार, मतलब कि इतने सारे आइटम्स हैं और कैसे ध्यान दे पा रहे हैं इतनी सारी डिशेस पे ये।
और एक बात और है, ये देख रहे हो ड्राई फ्रूट कितना डाला हुआ है, मेरा हर बाइट में आपको ड्राई फ्रूट नजर आएगा।
हाँ बिल्कुल। हाँ ये खीर दोस्तों आपको सर्व होगी बिल्कुल ठंडी, तो जो मज़ा आ जाएगा ना गर्मी में खीर खाने का वो डबल हो जाएगा।
डबल हो गया।
इसका नाम है Mastaani Kheer, तो मैंने एक बार चेक करिएगा। वैसे जो भी हमने आइटम लिया ना सारे रेट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। स्मॉल है सारी चीज़ें, लेकिन आप स्मॉल मत समझिएगा, ये कई रेस्टोरेंट के लार्ज से भी ज़्यादा है।
जो एक मटकी है ना वो 4 बंदे आराम से खा सकते हैं।
बिल्कुल सरदार जी ने कहा था जो हमारा स्मॉल है वो 4 जनों के लिए इनफ है, मीडियम है वो 8 जनों के लिए, और लार्ज है वो 12 जनों के लिए इनफ है।
नहीं 16 लोगों को
16, 15 से 16 लोगों के लिए इनफ है तो लार्ज वाला।
लार्ज वाला। और इनके पास एक फैमिली पैक भी है बड़ा वाला।
आइए ट्राई करिए, बाकी आइटम्स एक नंबर है, आराम से फैमिली रेस्टोरेंट है, पूरा एयर कंडीशनड है, गर्मी की चिंता भी नहीं है।
और वेज के अंदर कुछ अलग सी चीज़ खाना चाहते हो ना, एक बार यहाँ पे जरूर आना आप।
बिल्कुल। तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें गाइस, और ज़रूर विजिट करिए एक बार। Thanks for watching.